स्ट्रेंट्स आन हम लोग चेप्टर फाइब का टॉपिक पर रहे हैं पॉलिगोन जिसका चेप्टर का नाम हम लोग का है अंडरस्टाणिक एलिमेंटरिस से तो चलिए आप पॉलिगोन के बाड़ें पढ़ते हैं और जाते की पॉलिगोन क्या होते हैं कैसे बनाए जाते हैं और simple close figure and made a line segment is called, यहां लिखे लोग, is called polygon, चीक है, तो मतलब कि आप लोग को बता रहे हैं, एक मेंट रुटे गा, जैसे क्या है, कि एक normal साथ close figure होगा, वो किस सी से बनेगा, तो line segment से बनेगे, और क्या होगे, वो एक दूस्य से घिरे हुए होगे, उसी कहों polygon कर सकते हैं, अब माल लिजी, अब अगर हम यहां आप लोग को polygon दिखाई दे रहा होगे, कि तीन line segment से क्या बनेग, और बच्चों आप लोग को line segment का मतलब, आप लोग को हम बता चुके है, line segment किसको होते हैं, line segment हम उसको बोलेगे, जिसके क्या होगे, दोनो end point fix होगे, हम उसी क्या क्या क् बच्चों यह 3 line segment से हम लोग का क्या बन सकता है, 3 line segment से हम लोग का एक triangle का figure बन सकता है, बन सकता है ना बच्चों, यह क्या है, triangle हम लोग का 3 और से बन है, और यह 3 क्या है, एक close figure है, और कितने line segment से मिलके बने है, तो 3 line segment से मिलके triangle बने है, आप बच्चों देखे, 4 line segment से कौन पांचा से बन सकता है, वो लाइन सिग्मेंट से हम लोग का एक पाडी लेटरल बन सकता है, जैसे यहां दिकरा एक, दो, तीन, इसको यहां एक हम दो चार, क्या यह चार लाइन सिग्मेंट है, यह चारो लाइन सिग्मेंट से हम लोग का बना, एक पाडी लेटरल बना है, ठी पेंटागोन बना अफ़ों के मन में एक डुबिदा जरूर आठी है कि मैं आखिर अथara याक्र के बनाई कले तो «हसे नहीं बन सकता है। लाइन सीगमेंट की ओर जरौस ओगी जो तीसरा होगा तो तीसरा से माई क्या बनेगा यह बनेगा लेकिश हमारा पूई शेप नहीं बन सकता है। बच्छो अब आप लोगों 6-line segment से और 7-line segment से बताएंगे कि कौन बशा शेप बनता है। ठीके, 6-line segment से हम लोगा कौन सा figure बन सकता है तो hexagon बन सकता है। और hexagon आप लोग किसको कहेंगे तो ऐसी आकृति, ऐसा close figure adjustment क्या हो हमारे 6-side हो। आप लोगों रिखने हैं तो in that figure which has 7-line segment, it is a close figure, इसको हम लोगों क्या कहेंगे, it's called hexagon, मितलब कि जैसे कि ऐसा आकृति हो, जिसमें क्या हो, 7-line segment से हम लोगों का shape मिलके बना हो, जिसको हम लोगों क्या कहेंगे, hexagon कहते हैं। और 8-line segment से क्या बनेगा, तो 8-line segment से हम लोगों का octagon बनेगा, octagon के लिए भी उन क्या कहेंगे, जिसमें ऐसी आकृति या ऐसा figure, जिसमें क्या हो, 8-line segment से वो मिलके figure बना हो, और कैसा figure हो, तो एक close figure हो, ठीक है, तो इसके definition के लिए क्या लिखेगा, in that figure, या in that, it have a 8-side, it is a close figure, it is called a octagon, मतलब कि आप लोगों को समझ में आ रहा है, कि ऐसी आकृति हो, या ऐसा figure, जिसमें क्या हो, 8-line segment रो, और 8-0 क्या हो, एक बुसरे से अपने आपने घिरेवे, उसी फिर्म क्या कहेंगे, octagon करते, इसी तरह बच्चे हम लोगों का ये polygon जो है, हम लोगों का आज का क्लास समार्थ होता है, ओके, thank you